आपका फिर से एक बार इस यूटूब टेनल पे हर दिक स्वागत करता हूँ आज हम देखेंगे कि लोग के दिमाग में जो एक मिस्कंसेप्शन चल रहा है आजकल की पांच लाग तक की इंकम टेक्स प्री है मतलब पांच लाग तक टेक्स नहीं बरना है उसके बाद अगर इंकम हुई जादा तो उस पे ही टेक्स बरना है ऐसा एक मिस्कंसेप्शन चल रहा है तो मैं आज आपको एक्जामपल्स अलग अलग लेके ये साबित करके यह वीडियो जो है वो एक कॉमनमेंट के लिए और टैक्स प्रैक्टिशनर्स दोनों के लिए ही काफी महत्वपूर्ण वीडियो है तो ध्यान से एक के बाद एक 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 जामपल पूरी तरह से समझेगा देखिए यह पहला एक्जामपल आपकी स्क्रीन पे जो आया पहले एक्जामपल में मान लिजे की सैलरी का इंकम छे लाख रूपय है और इंट्रेस्ट वगेरा की अदर्सोस की जो इंकम बन रही है वो एक लाख रूपया है तो टोटल मिला के साथ लाख बन रहे है उस साथ लाख में से स्टांडर्ड डिदक्शन सैलरी वाला कट की तो टैक्स बनेगा 255 लाख के बीच में 5% के हिसाब से 12500 और 12500 रिबेट मिलेगा 87 एका क्यों क्योंकि आपकी जो नेट टैक्सेबल इंकम आप ये नेट टैक्सेबल वाली लाइन जो पूरी है ना हरे रंग में वो देख लिजे क्योंकि नेट टैक्सेबल इंकम अगर 5 लाग तक रहा तो ही आपको रिबेट मिलेगा उससे ज्यादा अगर net taxable income हो गया तो आपका रिबेट उसमें नहीं मिलेगा तो इसमें रिबेट मिलेगा और ये zero हो जाएगा tax तो ये example one को काफी लोगों ने अपने दिमाग में एक जगा पे ठान दे दिया है तो उसके इसाब से ही लोग सोच रहे हैं कि example one के जैसा ही होगा और पांच लग तक tax नहीं आएगा लेकिन वो सिर्फ सही बात हो कि example one के बारे में अभी देखिए example two पे हम आते है example two में हमने सिर्फ क्या किया है कि salary के income को 100 रुपिय से बढ़ा दिया है तो हमरा total income भी 100 रुपिया बढ़ गया और actual total income कितना हो गया 7,00,00 और 100 रुपिय उसमें से हमको वही दो reduction मिल रहे है मालने जा standard reduction 50,000 और 80 का 150 तो net taxable income देखिए अभी 5 लग से आगे बढ़ गया 100 रुपिय से 5,00,00 और 100 रुपिय तो इसमें जो tax आएगा वो आएगा 2,5-5,00,00 के बीच में 5% और जो 100 रुपिया है वो 20% के slave में जाएगा उसमें 20 रुपिया tax बिनेगा तो 12,520 का tax आया और जैसे ही net taxable income 5,00,00 को exit कर गया हमरा तुरा rebate चला जाएगा एक रुपिया भी rebate नहीं मिलेगा और सिर्फ 100 रुपिया income बढ़ने से आप देखिए example 1 के मुकाबले में 100 रुपिया income बढ़ने से हमरा tax जो 0 था वो आ गया 13,021 रुपिय तो ऐसे case में अभी क्या planning हो सकता है example 2 में किस तरह से हम इसको नील कर सकते हैं तो देखिए 100 रुपिया जो income बढ़ रही है तो आप एक काम कर सकते हैं वो 100 रुपिया Prime Minister's National Relief Fund में आप अगर donate कर देंगे तो आपको 100 रुपिया का deduction मिल जाएगा इसमें से और उसके बाद आपका income फिर से 5 लाग बन जाएगा example 1 की तरह पूरा case हो जाएगा और tax 0 हो जाएगा मतलब 100 रुपिया government को donate करने से आपको फिर से 12,500 का लाभ होने लगेगा देखिए अब example number 3 उसमें salary मान लिजे कम है 6 लाग नहीं 4 लाखी है लेकिन अभी क्या है special rate वाली income आ रही है special rate वाली income में से हमने इस example 3 में जो ली है वो है short term capital gain under section 111 A at the rate of 15% मतलब आपको जो equity share या equity oriented mutual fund में जीस आपका holding अगर 12 महिने से कम बाला है तो उसमें से आपको जो gain हो रहा है वो है short term capital gain तो उसके उपर 15% का fixed rate लगता है special rate लगता है उसके उपर slave के हिसाब से नहीं चला जा सकता है ऐसा income tax act में लिखा है तो वो देड़ लाख है और तीसरा other source का तो ऐसे ही income एक लाख का एक लाख ही continue कर दिया तो total income बन रही है 6,50,000 रुपिये उसमें से standard reduction 50,000 ATC as result 150 तो बनेगा 450 net taxable income net taxable income पाँच लाख तक सिमीध है पाँच लाख से कम है तो ऐसा के इसमें rebate तो मिलेगा लेकिन tax कितना बनेगा देखिए अभी income tax का slave जो है वो तो ऐसा ही रहेगा 250 का 250 से 450 तक अगर जाए तो बीच में 2,00,000 रुपिया रहे है 15 परसंट वाला तो उस देड़ लाख पे 15 परसंट tax आएगा बाकि बचा 50,000 रुपिया उस पे हमको slave के हिसाब से 5 परसंट का tax भरना पड़ेगा तो total मिला के tax बनता है 25,000 जिसमें से हमको rebate maximum मिलेगा 12,500 जो हमको example 1 में मिल रहा था वही maximum rebate मिलेगा 12,500 तो उसके बाद का जो tax आएगा rebate के बाद वो फिर से आएगा 12,500 उसमें 4% sales लगेगी और 13,000 tax भरना होगा देखिए आगे आएसा example जिसमें 5 लग से कम income हुई only 450,000 income हुई फिर भी आपको tax देना पढ़ रहा है example 3 में अभी उसका एक और variation देखिए example number 4 जिसमें हमने salary income as per example 3 continue रखी है लेकिन इसमार हमने special income जो है वो short term से हटा के long term कर दी है तो long term में 112 A में जो 10% आपको मालू होगा long term capital gain पे कोई tax हुआ नहीं करता था अभी तक जो share या equity related mutual fund से हो रही थी उस पे लेकिन पिछले budget में इसके उपर tax डाल दिया गया था मतलब 2018 के में बात कर रहा हूँ उस budget में इस पे tax डाल दिया गया था और उसके हिसाब से 125,000 अभी यहाँ प्यारा आए एक लाग काट के क्योंकि एक लाग काट को दो long term capital gain जो है वो हमको उसके tax नहीं बरना है तो मान लेजे 25 हुआ था उसमें से एक लाग तक हमने benefit अवेल कर भी लिया बाद में जो बच रहा है एक लाग पचीस हजार रुपया उसके उपर अभी हम tax भरेंगे और एक लाग रुपया अधर सोर्स वाला शुरू रहेगा तो टूटल मिला के बना 6 पचीस लेकिन उसमें सिफ as usual standard reduction और ATC कटने के बाद बता है 4 पचीस देखिए 5 से नीचे हुआ है 4 पचीस फिर भी tax आएगा किस तरह से देखिए अभी ये बहुत ही complex example लें उसके पूरी तरह से समझेगा 4 पचीस और 2 पचीस का slave जो है उसके बीच में gap है पौने 2 लाग का पौने 2 लाग में से क्या है कि 7 लाग जो रुपया है वो तो 10 परसंट का special rate वाला है और 50 हजार जो है वो normal rate में 5 परसंट में जाएगा तो 7 लाग का 10 परसंट करम निकाले तो बनेगा 12500 और 50 हजार का 5 परसंट निकाले के तो बनेगा 2500 टोटल भी ना के हमकरा tax बन रहा है हमारा 15,000 tax जो 15,000 बन रहा है उसमें से rebate सिर्फ हमको 2500 मिलेगा क्यों क्योंकि इसमें आप समझ लिजिए कि 112A जो है उसकी subsection 6 है subsection 6 में 112A में लिखा है कि इसके उपर 87 एका rebate नहीं मिलेगा तो हमको सिर्फ ये 2500 rebate जो मिल रहा है वो सिर्फ नॉर्मल रेट वाला जो 5% वाला tax बन रहा है उसके उपर ही हमको rebate मिल रहा है मतलब कि 1.25 के उपर जो 10% मिल रहा है वो पूरा tax हमें चुका नहीं पड़ेगा 12500 आप्टर दिस रिबेट और वो 12500 गन 4% से लगते ही वो 13,000 tax हो गया दूसरी चीज़ यहां आप आप यह नोड़ किजे के example 3 और 4 को अगर हम compare करे तो हमको जो 150 की income 125 हो रही है मतलब कम हो रही है और 15% के जगा 10% का ही tax लग रहा है फिर भी tax जो है वो हमको उतना ही चुकाना पड़ रहा है 13,000 का 13,000 ऐसा इसलिए हो रहा है कि 112A वाली जो income है उसके tax पे हमको rebate नहीं मिलता है इसलिए यह example 3 और 4 में same tax आ रहा है और बाद में आखिरी example देखते हैं आखिरी example में हमने क्या किया कि property का capital gain डाल दिया जो 20% में जाता है आपके अगर कोई immobile property है long term है मतलब choice month या उससे ज़्यादा आपने hold की है तो उसको long term capital asset बोलेंगे ऐसी immobile property को और उसको बेचने पे 20% का special tax बरना पड़ता है तो मान लीजिए ऐसा एक लाग का gain है long term का और बाकी की 4 लाग और एक लाग की जो income normal rate वाली है तो 6 लाग, 6 लाग में से 50,000 रहन 50 गटते ही 4 लाग हुआ अभी 4 लाग पे क्या होगा tax किस तरह से गिनेगे तो 4 लाग और 5 लाग के बीच में है 5 लाग, 5 लाग में से जो 1 लाग रुपिया है long term capital gain वाला, वो special rate में 20% में जाएगा, उसका tax बनेगा 20,000, बाकी बचा 5 लाग में से इस एक को निकालता है, तो 50,000 जिस पे 5% का normal rate से tax बरना पड़ेगा 5,500, तो 5,000 और वो पहले जो किना 20,000 तो 2,500 हुए, 2,500 में से maximum rebate मिलेगा वो मिलेगा हमको 12,500 का, तो net tax बरना पड़ेगा, 10,000 उसके 6 मिला के ही वो बनता है 10,400 रुपिया तो इस तरह से आपके दिमाद में अभी matter clear हो गई होगी कि अगर income 5,000,000 से कम भी है तो भी tax बरना पड़ सकता है ये depend उसी पर करता है कि आपका income का जो component से उसका composition किस type का है कौन-कौन से परकार की income है उस पे depend करेगा और दूसरी बात 5,000,000 से ज्यादा income हो गई तो आपका पूरा rebate चला जाएगा net taxable income आपको कैसे भी करके 5,000,000 तक होगी तो ही आपको ये rebate मिल सकता है otherwise ये rebate के लिए आप totally ineligible हो जाएगे अगर और भी variations है अगर आपके दिमाद में ये example 1-5 के अलाला तो वो variation के बारे में अगर आपकी कोई और भी query है तो आप इस वीडियो के comment में वो लिख सकते है मैं आपको clarification देने का पुरा प्रयास करूंगा धन्यवाद